हम AM trade ke baare me बात करेंगे। AM trade application real है या fake है, यूज करना है या नहीं करना, विड्रॉल कैसे करें एंड डिपॉजिट कैसे करें। तो हम AM trade application का आज full review करेंगे, तो इस video को लास्ट तक ज़रूर देखना ताकि आपसे कोई भी इंफॉर्मेशन ना छूटे। अब हम AM trade application पे चलते हैं। यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं हमें ग्राफिक या लाइनिंग चार्ट देखने को मिलता है, जिसको समझना काफ़ी मुश्किल होता है। अगर आपने पहले कभी ट्रेड ना लगाई हो तो आप यहाँ से डेमो अकाउंट से ट्रेड लगा सकते हैं। अब हमें यहाँ पे सबसे ऊपर देखने को मिलता है डिपॉजिट का ऑप्शन। जैसे हम डिपॉजिट पे दबाएंगे, यहाँ पे आप मिनिमम डिपॉजिट कम से कम मिनिमम सेवेंटी सेवन रुपये का कर सकते हैं पेटीएम के द्वारा, जिसमें हमें तीन रुपये बोनस मिलेगा। अब यहाँ पे हम अब बात कर लेते हैं करेंसी के बारे में। जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे पांच करेंसी हमें देखने को मिलती है। यहाँ पे ग्राफिक की टाइमिंग दी हुई है, जैसा कि तीन मिनट पहले कैसा चल रहा था, पंद्रह मिनट पहले कैसी इसकी स्थिति थी और तीस मिनट पहले कैसी स्थिति थी, ताकि हम इसे आगे समझने में हमें आसानी रहे। अब हम बात कर लेते हैं बाय वन क्लिक के बारे में। जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसे अलाउ या ऑन करने पर हमें यहाँ पे रेड या ग्रीन ट्रेड लगा सकते हैं और इसे बंद करने पर हमें यहाँ पे कंफर्म किया जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं इन्वेस्ट की। इन्वेस्ट यहाँ पे कम मिनिमम पचास रुपये से शुरू होता है। अब हम बात कर लेते हैं एक्सप्लोर के बारे में। यहाँ पे इस ऐप के बारे में, AM trade ke baare me बिल्कुल फुल जानकारी दी हुई है कि इसकी स्थिति कैसी है, सिंपलेर, seventy two years, real data और फेयर, यहाँ पे काफ़ी सारी इसकी जानकारी दी हुई है। अब हम बात कर लेते हैं हिस्ट्री की। हिस्ट्री पे यहाँ पे आपको रियल या डेमो अकाउंट से जो भी ट्रेड वगैरह लगाई है उसकी सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिल जाएगी, जैसा कि कितना प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ, कितना परसेंट लॉस हुआ, ये सब जानकारी यहाँ पे मिल जाएगी। रियल अकाउंट में भी मिल जाएगी और डेमो अकाउंट में भी मिल जाएगी। अब आते हैं प्रोफाइल पे। यहाँ पे आपको ऊपर ऑप्शन मिलता है विड्रॉल का। यहाँ पे आप मिनिमम चार सौ रुपये विड्रॉ कर सकते हैं। इसके अंदर आपको bank account number, IFSC code और बैंक नाम, ये सारी इंफॉर्मेशन डालनी होती है। इसके बाद हम बात कर लेते हैं डिपॉजिट की। डिपॉजिट को जैसा मैंने पहले भी बताया था कि यहाँ पे आप मिनिमम सेवेंटी सेवन रुपये डिपॉजिट कर सकते हैं। इसके अंदर आपको तीन रुपये बोनस मिलेंगे। दो सौ रुपये पे आपको बारह रुपये और तीन सौ रुपये पे इक्कीस रुपये। यहाँ पे आप फर्स्ट नाम, लास्ट नाम, फ़ोन नंबर और मोबाइल नंबर, ईमेल वगैरह डाल के डिपॉजिट कर सकते हैं। इसके अंदर आपको एक ऑप्शन और भी मिलता है, जैसा कि चेक इन। यहाँ पे आप डेली चेक इन कर सकते हैं, जिससे आपके लेवल आगे से आगे खुलते जाएंगे। यहाँ पे आपको इंफॉर्मेशन मिलती है बैलेंस की, वीचेयर की और कूपन्स की। जैसे जैसे आप ट्रेड लगाएंगे वैसे वैसे आपको यहाँ पे लेवल खुलते जाएंगे। यहाँ पे आप अपने फ्रेंड को इनवाइट कर सकते हैं। नीचे यहाँ पे ट्रांजैक्शन दिया हुआ है, जैसे आपने डिपॉजिट की कितना किया या फिर विड्रॉल कितना किया, ये सब जानकारी मिलती है ट्रांजैक्शन के बारे में। यहाँ पे आपको लेवल स्टेटस, यहाँ पे आपने कितने लेवल पार किए हैं। जैसे जैसे आप डिस्काउंट नेक्स्ट लेवल, जैसे जैसे आप ट्रेड लगाएंगे वैसे वैसे आपको यहाँ पे चार सौ, चार सौ और फिर हज़ार अमाउंट ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, मैक्सिमम सिंग, सिंगल ट्रांजैक्शन एक दिन में। यहाँ पर रीस्टार्ट पासवर्ड, अगर आप पासवर्ड भूल गए या चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ सबसे ऊपर ओल्ड पासवर्ड जो आपको पहले पासवर्ड है उसके नीचे न्यू पासवर्ड और वापस वही अगेन, और कंफर्म करने पे आपके पासवर्ड चेंज हो जाएंगे। यहाँ पे आपको ट्रांजैक्शन इन्फॉर्मेशन, यहाँ पे आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी कि कैसे ट्रांजैक्शन होता है। रिक्वायरमेंट इन्फॉर्मेशन, इस ऐप की पूरी जानकारी। यहाँ पे आपको कस्टमर सपोर्ट सर्विस, यहाँ आप यहाँ पे इसमें व्हाट्सएप और टेलीग्राम से अगर आपको विड्रॉल या डिपॉजिट में कोई समस्या आ रही है तो कस्टमर सपोर्ट से आप व्हाट्सएप या टेलीग्राम से बात कर सकते हैं। और नीचे एग्जिट, आप यहाँ से लॉग आउट कर सकते हैं।
इस ऐप को, इस ऐप के अंदर मैं यूज़ करने की सलाह नहीं दूंगा, क्योंकि इसके अंदर हमें ऐसा कोई भी ऑप्शन या ऐसा कोई भी सिग्नल नहीं देखने को मिल रहा है जिससे ये लगे कि ये ऐप रियल है, क्योंकि ना तो इसके अंदर इंडिकेटर और सिग्नल का कोई ऑप्शन है। अगर आप इसे यूज़ करना चाहते हैं तो आप अपने रिस्क पर हंड्रेड परसेंट रिस्क के ऊपर इसे यूज़ कर सकते हैं। मैं इस ऐप को यूज़ करने की सलाह नहीं दूंगा। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।